आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमको बोला गया है कि एक सिंपल पेंडुलम है, जो कि ऑसिलेट कर रहा है विद angular amplitude 60 degree ठीक है? बोला गया जो mass of bob है वो 50 ग्राम है तो स्ट्रिंग में टेंशन कितना होगा जब वो मीन पोजीशन पर होगा? तो देखिए, ये हमको दिया हुआ है एक स्ट्रिंग जिसमें bob लगा हुआ है, इसकी angular amplitude हमको दिया हुआ है 60 डिग्री, यानी कि वो मैक्सिमम 60 डिग्री तक जाता है, ठीक है? अब मान लेते हैं अगर इसकी लेंथ हमारी एल दी हुई है हमको, ठीक है, और ये भी हमारा एल है, ठीक है, तो अब अगर हम निकालना चाहें कि ये इस पॉइंट पर अगर इसे क्रॉस करें तो ये कितनी वैल्यू आएगी हमको पता है, ये हमारा आएगी L into cos sixty, because ये एल है तो ये हमारा आ जाएगा एल कॉस सिक्सटी, ठीक है, ये आ जाएगा। अब देखिए इसमें इसकी इनिशियल हाइट कितनी थी, मान लेते हैं अगर हम ये रेफरेंस हमारा ग्राउंड है, एच बराबर ज़ीरो है, तो ये हाइट हमारी कितनी आएगी, ये आएगी L into L minus L cos sixty, यानी कि L one minus cos sixty, ये हाइट आ जाएगी हमारी। अगर हमको ये हाइट मिल जाएगी तो हम निकाल सकते हैं कि इस पॉइंट पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी और इस पॉइंट पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, ठीक है। तो हम निकाल सकते हैं कि इस पॉइंट पर हमारी वेलोसिटी कितनी होगी, निकाल सकते हैं हम। तो देखिए जो अगर ये पॉइंट है हमारा, इस पॉइंट पर क्या होगा, जो हमारी पोटेंशियल एनर्जी होगी वो हो जाएगी M G L one minus cos sixty, ठीक है, क्योंकि इसकी हाइट है L one minus cos sixty. और जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो हो जाएगी ज़ीरो, क्योंकि इस पॉइंट पर आते आते ये उसका मैक्सिमम amplitude है, तो उस पॉइंट पर आते आते उसकी वेलोसिटी हो जाएगी ज़ीरो, तो काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो, ठीक है। अब देखते हैं down down position down position में क्या होगा, इसकी पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो होगी क्योंकि हमने इसको रेफरेंस माना हुआ हेड ज़ीरो, ठीक है। और जो इसकी काइनेटिक एनर्जी होगी वो हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर। अगर हम माने उसकी वी है, वी इसकी वेलोसिटी होगी इस पॉइंट पर, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर। अब अगर हम इन दोनों, हमको पता है जो मैकेनिकल एनर्जी होती है वो कंजर्व रहती है, तो इन दोनों के सम को अगर इन दोनों के सम से इक्वेट कर दें तो हमको मिल जाएगी वी की वैल्यू। तो देखिए कैसे मिलेगी, M G L one minus cos sixty plus zero equals to zero plus half M V square, ठीक है। अब एम से एम कैंसिल हो जाएगा तो मुझे मिलेगा G L one minus cos sixty की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई टू, ठीक है, equals to half V square, क्योंकि एम से एम कैंसिल हो गया, तो ये one minus one by two equal to one by two आएगा, अब वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा, तो मुझे वी की वैल्यू मिल जाएगी अंडर रूट जी एल, ठीक है। तो ये मेरी आ गई वी की वैल्यू, ठीक है। अब मुझे लेंथ दी, दी नहीं हुई है तो हमसे पूछा गया है, तो कोई बात नहीं, लेंथ दी हुई तो वी हमारी आ गया। और हमसे पूछा गया जो टेंशन होगी स्ट्रिंग में वो कितनी होगी, तो देखिए टेंशन ये हमारा अगर मानते हैं mass of bob एम है, तो इस पर नीचे लगेगा एक ग्रेविटेशनल फोर्स एम जी, ठीक है, और डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा सेंट्रीपिटल फोर्स एफ सी, और ऊपर लगेगा टेंशन। तो अगर हम इनको इक्वेट करेंगे तो हमको मिलेगा tension equals to F C plus M G. अब एफ सी होता है हमारा M V square by R, centripetal force, ठीक है, प्लस एम जी। ये आ गया हमारा टेंशन। तो हमारा इससे आ जाएगा एम कॉमन आएगा V square by R. V square हमारा कितना है, under root G L, V हमारा अंडर रूट जी एल है, तो वी स्क्वायर भी हो जाएगा अंडर रूट जी एल का स्क्वायर। अब ये एल और आर बराबर है तो मैं यहाँ पे भी एल ही लिख देता हूँ, तो ये मुझे मिल जाएगा G L divided by L plus G, क्योंकि ये एम से कॉमन आ गया, तो मुझे मिल जाएगा M into G plus G, क्योंकि एल से एल कैंसिल, यानी कि जो टेंशन आएगा वो मुझे मिल जाएगा tension equals to two M G. ये आएगी हमारी टेंशन की वैल्यू, ठीक है। अब हमको मास दिया हुआ है पचास ग्राम और ग्रेविटी दी हुई है टेन, तो हम टेंशन निकाल सकते हैं आसानी से। Tension equals to two into पचास into ten to the power minus three into ten, ठीक है, तो टू फाइव टेन, तो इससे मुझे टेंशन की वैल्यू मिल जाएगी वन न्यूटन। ये हमारी आगे टेंशन की वैल्यू। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है। तो इसमें पॉइंट फाइव, तो हमारा बी ऑप्शन आएगा, वन न्यूटन करेक्ट आएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।